नमस्कार हूं चुपाहिल बांभणियां आप चोई रिया छो HBN TV न्यूज तो चोई आद्ना महत्वना समचार मा कालूल थालुका मा एवाइक ट्रक ड्राइवर आव्या के चेमनी साथे नरेंद्र मोधी जीये मन की बात कार्यक्रम मा वाद करे मेरा नाम सर्दिनेज बाबुलनातु पाध्या है मैं गाव हसनपूर पोस्ट जमवजिदा जौनपूर का निवास्य हूं आज 14 से 15 साल से मैं ऑक्सीजन का टैंकर चला रहा हूं और पहले इतना क्रिटिकल अक्सीजन नहीं था यह दो साल से अत्ते करोना आया है तब तक हमारा लोग का काम जो है बहुत चैलेंजिंग हो जया और इसी बीच में अक्सीजन के लिए मगजमारी मलब नहीं मिल रहा है आदमी मर रहे है और इसमें हमारा लोग काम थोड़ा और बढ़े हम लोगों ने दिन रात एक करके कभी बोकारों कभी उडिशा कभी इसाका पत्नम कभी बिलाई और जगह से अक्सीजन लाके हस्पिटलों में खाली किया और किसी भी प्रकार से हम लोग अपने कर्टब को निर्वा कर पाए चाही रस्ते में हमको खाना मिला चा ही नहीं मिला लेकिन फिर भी हम लोग अपने कर्टब पर बढ़ते रहें और हम सोचते हैं अगर सब लोग अपनी साथानी रखेंगे मास्क लगाएंगे सेनिटाइजर यूज करेंगे और सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे तो करोना भी गया नहीं है तो हम लोग ऐसे करोना को हरा पाएंगे अगर सब चीज ऐसे वीड़ वार में ऐसे सब रहेंगे तो हम करोना को कभी नहीं हरा पाएंगे इसी नरंद भाई मोजी से बात हुआ मुझे तो दिस्टासी नहीं हुआ कि ऐसे सबस्टी प्रधान मंतरी से मैं बात कर पाऊंगा एक फ़र ड्राइबर लेकिन हमारे प्रधान मंतरी का यही खासियत है जहां कोई नहीं सोचता वहां प्रधान मंतरी का मेरे पास फोन आया मैंने बात किया अपने को बहुत